फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha, welcome to my channel for you and your child. किसी भी नए school में एडमिशन के लिए आपको ENTRANCE TEST देना होता है। अब students और पेरेंट्स के मन में सवाल होता है कि हम Admission Test के लिए क्या पढ़ें। वैसे तो जिस भी क्लास में आप एडमिशन लेने जा रहे हैं उससे पहली क्लास का जो syllabus होता है उसी से क्वेश्चंस आते हैं। जैसे अगर आपको class 8th में एडमिशन लेना है किसी भी नए school में, तो जो क्लास 7 में आपने पढ़ाई की है उसी से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अब अलग-अलग school हैं और अलग-अलग school बोर्ड हैं। हो सकता है कि कुछ टॉपिक्स किसी school में या किसी school बोर्ड में ज़्यादा पढ़ाया जाता हो या फिर कुछ टॉपिक्स कम पढ़ाए जाते हों, लेकिन जो बेसिक syllabus होता है, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं कुछ ऐसे जो हर school में ऑलमोस्ट पढ़ाए जाते हैं। अब जिस भी school में आप Admission Test देना चाहते हैं तो उसका अगर आपको syllabus देखना है तो कोई भी school आपसे यही कहेगा कि पहले आप एडमिशन फॉर्म फिलअप कीजिए, उसके बाद आपको syllabus मिलेगा। और एडमिशन फॉर्म यानी रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप करने के साथ-साथ आपको कुछ फीस भी भरनी पड़ेगी। रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप किए बिना कोई भी school आपको syllabus उस school के ENTRANCE TEST का नहीं देगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म की कीमत प्राइवेट school में 100 रुपये से लेकर 2000 रुपये की भी हो सकती है। कई पेरेंट्स ऐसे भी होंगे जो श्योर नहीं होंगे कि school चेंज किया जाए या ना किया जाए। ऐसे कंडीशन में कई students को लगता है कि एक बार syllabus देख लिया जाए कि Admission Test में पूछा क्या जाता है। कि इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए मैं इस video में शेयर कर रही हूँ class 8 Admission Test के लिए कुछ Important Topics जिससे सवाल पूछे जाते हैं। जनरली 3 सेक्शन का एग्जाम किसी भी school के Admission Test में class 8 में लिया जाता है, मैथ्स, English और Science. इन तीनों सब्जेक्ट के क्या Important Topics हैं वो मैं आपको इस video में बताऊंगी। ये सारे टॉपिक्स आपको क्लास 7 की बुक में मिल जाएंगे जिस भी school में आप पढ़ रहे हैं। हो सकता है कि जिस भी school में आप Admission Test देने जा रहे हो उस school में इन टॉपिक्स से एक दो टॉपिक ज़्यादा या कम से सवाल पूछे जाएं, लेकिन अगर ये टॉपिक्स आप तैयार करते हैं तो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो पूरा देखिए इस video को, और video पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिए। और हर एक सब्जेक्ट के Sample Test Paper के लिए भी मैंने कुछ वर्कशीट्स अपने चैनल पर अपलोड किए हैं, उन्हें आप देखना चाहते हैं तो उन्हें भी जरूर देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहले देखते हैं मैथ्स के important topics: integers, fractions and decimals, simple equations, comparing quantities, rational numbers, perimeter and area, algebraic expression, exponents and powers. Next आते हैं English पर, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। इसमें आपको एक पैराग्राफ दिया होगा। ये पैराग्राफ किसी प्रोज यानी स्टोरी से भी हो सकता है, पोएट्री से भी हो सकता है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आंसर हो सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, उसके मीनिंग, उनके सिनोनिम्स या एंटोनिम्स भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आता है पिक्चर कॉम्पोजिशन।
जिसमें आपको एक पिक्चर दी गई होगी और उस पिक्चर के आधार पर आपको पैराग्राफ लिखने को कहा जाता है। तीसरा है descriptive paragraph writing with hints. किसी व्यक्ति या जगह या इवेंट के बारे में आपको कुछ हिंट दिए जाते हैं, उस हिंट को लेकर आपको एक पूरी एक स्टोरी, एक पैराग्राफ आपको तैयार करना होता है। Science के सेक्शन में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये तीनों सेक्शन से सवाल होते हैं। फिजिक्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको तैयार करना है वो है मोशन और इलेक्ट्रिसिटी। केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे waste water story, acid bases and salts, fibre to fabric. Biology के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं nutrition in plants, nutrition in animals, respiration in organisms. अगर मेरे बताए गए टॉपिक्स को आप पढ़ते हैं तो इसमें आपके Admission Test की तैयारी में मदद ज़रूर मिलेगी। मिलती हूँ आपसे नए वीडियो में किसी Sample Test Paper के साथ या school admission रिलेटेड कुछ नए इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.